दिल्ली के खजूरी खास इलाके में एक मकान के बाहर खड़े अठारह महीने के बच्चे की स्कूटर से टक्कर लगने से मौत हो गई। बताया गया कि जिस स्कूटर से हादसा हुआ उसे चला रहा आरोपी लड़का नाबालिग है,
जिसने तेज रफ्तार में दो बच्चों को टक्कर मार दी। घटना के सी सी टी वी वीडियो में दिखा कि अठारह महीने का बच्चा अपने घर के बाहर सड़क के दूसरी ओर खड़ा था। कुछ देर बाद एक छोटी बच्ची उसके पास दौड़कर पहुंची कि तभी अचानक पीछे से एक स्कूटर तेजी से आया और दोनों बच्चों को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में लड़की तो बच गई, लेकिन अस्पताल पहुंचने से पहले ही मासूम बच्चे ने दम तोड़ दिया। पुलिस ने इस हादसे के नाबालिग आरोपी को बाल सुधार गृह भेज दिया।
छत्तीसगढ़ के चुनाव में इस बार अजीत जोगी कांग्रेस का खेल बिगाड़ सकते हैं। अजीत जोगी की पार्टी जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ इस बार बी एस पी के साथ गठबंधन में अपना पहला चुनाव लड़ रही है, जिसका सबसे ज्यादा असर उन जगहों पर है जहां कांग्रेस ने पिछले चुनावों में बीजेपी को कड़ी टक्कर दी थी। अजीत जोगी आदिवासियों के बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं और मायावती का साथ मिलने से उन्हें दलितों के वोट भी मिल सकते हैं। दोनों का जादू चला तो कांग्रेस को बड़ा नुकसान हो सकता है। खुद रमन सिंह भी मानते हैं कि जोगी और माया की जोड़ी से बीजेपी को फायदा होगा।
जोगी जी जो है वो भाग्य खोल देते हैं आपका।
जोगी जी भाग्य नहीं, जनता भाग्य खोलती है। जोगी जी की एक भूमिका हो सकती है कि जोगी जी और बसपा मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, एक फैक्टर हो सकता है।
हालांकि कुछ जगह ऐसी भी हैं जहां जोगी की मौजूदगी बीजेपी को भी झटका दे सकती है। कांग्रेस की बड़ी परेशानी यह है कि जोगी अगर राज्य में किंग मेकर की भूमिका में आए भी तो उनके कांग्रेस से हाथ मिलाने की उम्मीद कम है। इसलिए माना जा रहा है कि जोगी माया गठबंधन इस बार कांग्रेस को बड़ा झटका दे सकता है। छत्तीसगढ़ की कुल नब्बे सीटों में ऐसी चालीस सीटें हैं जहां मायावती और अजीत जोगी की जोड़ी बड़ा असर डाल सकती है। इन सीटों पर बीजेपी और कांग्रेस के बीच पिछले चुनाव में कड़ी टक्कर रही थी। बीजेपी ने इन चालीस सीटों में बीस सीटें जीती थी और कांग्रेस ने उन्नीस सीटें जीती थी। एक सीट अन्य के खाते में गई थी। हालांकि दो हज़ार आठ में इन सीटों पर बीजेपी की हालत इससे बेहतर थी। इन चालीस में बीजेपी ने पच्चीस सीटें जीती थी और कांग्रेस पंद्रह सीटों पर ही सिमट गई थी। इन चालीस सीटों में बीस सीटें नक्सल प्रभावित मानी जाती हैं और उनतीस सीटें ऐसी हैं जिन पर आदिवासी वोटर निर्णायक भूमिका में है। अगर मायावती और अजीत जोगी के गठबंधन ने कांग्रेस के वोट काटे तो इसका सीधा फायदा बीजेपी को मिलेगा।
दिल्ली के वी वी I P इलाके बाराखंबा रोड से पुलिस ने चोरी के आरोप में एक साथ ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस का दावा है कि गिरफ्त में आए ग्यारह लोग वी वी I P इलाकों से जमीन के अंदर बिछी टेलीफोन की तारों को चुराने का काम करते थे और इसके लिए ये लोग बाकायदा पहले खुदाई करते थे, फिर जमीन के अंदर से तारों को निकालते थे। पुलिस के मुताबिक जिन तारों को ये लोग चुराते थे वो काफी महंगी होती हैं। एक मीटर तार की कीमत करीब पचास हजार रुपए होती है। पुलिस का दावा है कि इस गिरोह में पचास से साठ लोग हैं जो दस से ग्यारह के ग्रुप में रात के वक्त अलग अलग इलाकों में चोरी करते हैं।
मुंबई के सायन में साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत और अक्षय कुमार स्टारर फिल्म टू पॉइंट ओ की रिलीज होने पर लोगों ने जमकर जश्न मनाया। इस दौरान रजनीकांत के प्रशंसकों ने दावा किया कि फिल्म कमाई का नया रिकॉर्ड बनाएगी और इसके साथ ही बड़ी संख्या में उनके चाहने वाले बैंड की धुन पर नाचते गाते फिल्म देखने सिनेमा हॉल पहुंचे।
इसी बीच दो महिलाओं ने अपने सिर पर कलश रखकर फिल्म टू पॉइंट ओ के रिलीज होने की खुशी में जमकर डांस किया। साथ ही रजनीकांत के प्रशंसकों ने पटाखे फोड़कर भी जश्न मनाया। वहीं उनके कुछ प्रशंसक रजनीकांत के स्टाइल में नजर आए। इनमें कुछ ने रजनीकांत की फोटो वाली टी शर्ट पहन रखी थी तो एक आदमी के मोबाइल फोन पर उनकी तस्वीर लगी थी। इस बीच रजनीकांत के कुछ चाहने वालों ने फिल्म के हिट होने के लिए मंदिर में प्रार्थना की। साथ ही रजनीकांत को उनकी फिल्म के लिए शुभकामनाएं दी। लेकिन इससे पहले उनके चाहने वालों ने मंदिर में जाकर फिल्म हिट होने के लिए दुआ मांगी। इस दौरान एक बच्ची ने रजनीकांत की तस्वीर वाला एक झंडा हाथों में पकड़ रखा। रजनीकांत के चाहने वालों ने मंदिर में पूजा करने के बाद दावा किया कि फिल्म कमाई के नए रिकॉर्ड बनाएगी।
बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाएगा, वो हमारा उम्मीद है। बाहुबली सब जो भी इसका पहले जो भी कलेक्शन था इंडियन मूवी का, वो सबका रिकॉर्ड तोड़ेगा।
इसी बीच सिनेमाघर के बाहर रजनीकांत के ऊंचे कटआउट भी लगाए गए, क्योंकि रजनीकांत के चाहने वालों के लिए कई महीनों बाद कोई फिल्म सिनेमाघरों सिनेमाघरों में आई। दावा किया गया कि रजनीकांत और अक्षय कुमार को लेकर बनाई गई ये फिल्म भारत में बनी अब तक की सबसे महंगी फिल्म है, जिसे बनाने में करीब छह सौ करोड़ रुपए का खर्च आया और इस फिल्म को तैयार करने में तीन हजार टेक्नीशियन ने दिन रात मेहनत की, जिसके बाद फिल्म को देश भर में छह हज़ार छह सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया। इनमें हिंदी में साढ़े तीन हजार, तमिल में ढाई हजार और तेलुगु में छह सौ स्क्रीन पर फिल्म रिलीज की गई। दावा किया गया कि फिल्म रिलीज से पहले ही करीब चार सौ नब्बे करोड़ की कमाई कर चुकी है।
मुजफ्फरपुर कांड के विरोध में आर जे डी और कांग्रेस के विधायकों ने बिहार विधानसभा से राजभवन तक मार्च निकाला। इस मार्च में नेता विपक्ष तेजस्वी यादव भी शामिल हुए,
जो इस विरोध प्रदर्शन की अगुवाई करते नजर आए। राजभवन तक निकाले गए इस मार्च में आर जे डी और कांग्रेस के अलावा जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा भी शामिल हुई। नीतीश सरकार के खिलाफ इस मार्च में महिला विधायकों ने भी हिस्सा लिया।
मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड को लेकर तमाम विपक्ष अभी सड़क पर उतरा है। आर जे डी, कांग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टी के जो विधायक हैं, एम एल सी हैं, वो सड़क पर उतरे हैं और यह राजभवन मार्च के लिए निकले हैं।
राज्यपाल से मुलाकात के बाद तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार पर मुजफ्फरपुर कांड के आरोपियों को बचाने का आरोप लगाया।
आज नीतीश कुमार जी उन लोगों को संरक्षण देने का काम कर रहे हैं जिन लोगों ने बेसहारा मासूम बच्चियों के साथ दरिंदगी करने का काम किया।
इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव ने दावा किया कि पुलिस नीतीश सरकार के दबाव में काम कर रही है।
तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने भी तेजस्वी यादव के आरोपों का समर्थन करते हुए राज्य में राष्ट्रपति शासन की मांग कर दी। इससे पहले समूचे विपक्ष ने मुजफ्फरपुर कांड को लेकर बिहार विधानसभा के अंदर और बाहर जमकर प्रदर्शन किया,
जिसमें आर जे डी के साथ कांग्रेस के विधायक भी शामिल हुए। प्रोटेस्ट के समय आर जे डी और कांग्रेस के विधायकों ने हाथों में पोस्टर ले रखे थे, जिन पर मुजफ्फरपुर कांड के मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर के साथ नीतीश कुमार और सुशील मोदी की फोटो दिखाई दी।
बलात्कारियों का संरक्षण देने वाला मुख्यमंत्री
मुजफ्फरपुर कांड को लेकर सुप्रीम कोर्ट की कड़ी फटकार के बाद आर जे डी ने एक बार फिर नीतीश सरकार को निशाने पर लिया।
नीतीश कुमार, सुशील कुमार मोदी पूरा है, दोनों पार्टी के लोग इसमें है, बेटियों के साथ रेप करने में।
इससे पहले विपक्ष ने सदन के अंदर हंगामा किया, जिसकी वजह से कार्रवाई नहीं चल पाई। विपक्ष के हमलों का जवाब खुद संसदीय कार्य मंत्री श्रवण कुमार ने दिया।
आरोप लगाते हैं कि सरकार सुनती नहीं है, सरकार जवाब नहीं देना चाहती है, सरकार प्रश्नों को नहीं सुनना चाहते हैं, समस्या का हल नहीं करना चाहती है। सरकार तो एक एक समस्या का हल चाहती है।
सत्ता पक्ष ने विपक्ष पर मुजफ्फरपुर कांड को लेकर राजनीति करने का आरोप लगाया।
ब्रिटेन के कोस्ट गार्ड ने समंदर की तेज लहरों में फंसे एक तैराक को डूबने से बचा लिया। तैराक को डूबते देख कुछ कोस्ट गार्ड एक लाइफ बोट की मदद से उसे बचाने के लिए उसके पास पहुंचे, जो खुद भी एक बेहतरीन तैराक था, लेकिन कॉर्नवॉल बीच के आसपास करीब सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही हवाओं ने उसकी जान खतरे में डाल दी। तेज लहरों में उसका बचना मुश्किल लगने लगा, लेकिन तभी कोस्ट गार्ड की एक लाइफ बोट उसे बचाने के लिए निकल पड़ी। लाइफ बोट डूबते हुए आदमी के पास पहुंच गई, लेकिन वो भी ऊंची लहरों में झूलने लगी। उसे उस आदमी तक पहुंचने के लिए लहरों में एक और चक्कर लगाना पड़ा। डूबते हुए आदमी के बिल्कुल करीब पहुंचने के बाद राहत कर्मियों ने उसे लाइफ बोट पर खींच लिया। उसे लेकर लाइफ बोट ने बड़ी नाव के पास पहुंचने की कोशिश की, लेकिन तेज लहरों की वजह से वो ऐसा नहीं कर सकी। अंत में बचाए गए आदमी को लेकर वो लाइफ बोट पास के लाइट हाउस वाले एक टापू पर सही सलामत पहुंच गई।
राजस्थान की बस्ती में एक चुनावी रैली में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने घुसपैठियों के बहाने राहुल गांधी और कांग्रेस पर जमकर हमला बोला।
Congress party, Rahul Baba and company पूरी राज्यसभा और लोकसभा में राज्यसभा और लोकसभा में हाय तौबा करने लगे। अरे इनको क्यों निकाला, इनको क्यों निकाला? कहां जाएंगे, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे? इनके ह्यूमन राइट का क्या? इतना आक्रंद कर दिया जैसे नानी मर गई। मैं पूछना चाहता हूं राहुल बाबा को, क्यों भाई आपके मौसेरे भाई लगते हैं?
राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए एक घोषणा पत्र जारी करते हुए कांग्रेस ने किसानों के लिए कई बड़े वादे किए। कांग्रेस ने दो लाख लोगों से सुझाव लेने के बाद ये घोषणा पत्र तैयार करने का दावा किया और इसका नाम जन घोषणा पत्र रखा, जिसे सचिन पायलट और अशोक गहलोत दोनों ने एक साथ जारी किया। घोषणा पत्र में पार्टी ने किसानों का खास ध्यान रखा और उनके लिए वादों का पिटारा खोल दिया।
कि किसानों का जो कर्जा है उसको कांग्रेस पार्टी माफ करेगी और एक नई शुरुआत करने का मौका हमारे किसानों को राजस्थान में मिलेगा।
इतना ही नहीं, कांग्रेस ने बीजेपी के घोषणा पत्र को भी आड़े हाथ लिया।
और अपने घोषणा पत्र से चार अपने घोषणा पत्र में चार सौ से ज्यादा घोषणाएं की, जिनमें किसानों के अलावा महिलाओं और युवाओं के लिए भी कई ऐलान शामिल हैं। कांग्रेस के घोषणा पत्र के मुताबिक अगर राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनी तो किसानों का कर्ज माफ किया जाएगा और ट्रैक्टर जैसे कृषि उपकरणों को जी एस टी से बाहर किया जाएगा। साथ ही घोषणा पत्र में बुजुर्ग किसानों को पेंशन की सुविधा देने का भी वादा किया गया। इसके अलावा बेरोजगार युवाओं को आसान लोन देने का वादा किया गया। इतना ही नहीं, कांग्रेस ने वादा किया कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए दूसरे शहर जाने वाले युवाओं की यात्रा का खर्च सरकार उठाएगी। इसके अलावा घोषणा पत्र में लड़कियों की शिक्षा मुफ्त करने का भी ऐलान किया गया। तो वहीं बीजेपी ने कांग्रेस के घोषणा पत्र को अपने घोषणा पत्र की नकल करार दे दिया। बीजेपी ने कांग्रेस के घोषणा पत्र में किए गए वादों पर सवाल खड़े किए और कांग्रेस के वादों पर चुटकी ली।
कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी हुआ, परंतु घोषणा पत्र जारी होने के बाद लग रहा है कि यह घोषणा पत्र नहीं है, बल्कि नादानी से भरा हुआ एक नकल पत्र है।
इतना ही नहीं, बीजेपी ने कांग्रेस का घोषणा पत्र देर से जारी होने पर भी तंज कसा।
दिल्ली के साकेत इलाके के एक रेस्टोरेंट में वहां काम करने वाले एक लड़के की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। बताया गया कि मारे गए हेमंत नाम के लड़के का उसी रेस्टोरेंट में काम करने वाले कुछ लड़कों से झगड़ा हुआ, जिनमें से एक ने उसके सीने पर चाकू से वार कर दिया, जिसके बाद हेमंत को जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका। हेमंत की मौत की खबर मिलते ही उसके परिवार में मातम पसर गया।
मेरा तो चौबीस पच्चीस साल का बच्चा रे।
वहीं मारे गए लड़के के घर वालों ने इस घटना में पुलिस की कार्रवाई और जांच पर सवाल उठाए।
पुलिस वाले तो हमें यूँ कह रहे हैं कि चाकू फिसल के लग गया अभी बीच में, उसके हाथ में यहाँ छुरी का निशान है, जो रोका होगा उसने, ये छुरी का निशान है, ये रोका होगा।
साथ ही हेमंत के घर वालों ने घटना में शामिल आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी की मांग भी की।
अगर ये दुनिया है, भगवान है, तो मेरे भाई को प्लीज इंसाफ दे दो, प्लीज दे दो मेरे भाई को।
बताया गया कि पुलिस ने रेस्टोरेंट के सुपरवाइजर समेत तीन लोगों को हिरासत में लिया और वहां लगे सी सी टी वी कैमरे की रिकॉर्डिंग भी जब्त कर ली।
ग्रीस की राजधानी एथेंस में यूएफा चैंपियंस लीग के एक मैच में दर्शकों के दो पक्ष आपस में भिड़ गए। दर्शकों का यह हंगामा मैच खत्म होने के बाद शुरू हुआ, जब ग्रीस की टीम के समर्थकों ने हार के बाद हॉलैंड की टीम के समर्थकों पर पेट्रोल बम फेंक दिया। हमला होते ही दर्शकों के स्टैंड में भगदड़ मच गई। इसकी वजह से कुछ लोग स्टैंड से कूदकर अपनी जान बचाते नजर आए। तभी एक आदमी दौड़ता हुआ आया और उसने भी एक जलती हुई चीज उनके स्टैंड की ओर फेंक दी। इस हंगामे के बीच अचानक हॉलैंड के दर्शकों के नजदीक एक जोरदार धमाका हुआ। इस धमाके के वक्त स्टैंड में खड़े दर्शक अपनी जान बचाते नजर आए, क्योंकि मैच देखने पहुंचे हॉलैंड के समर्थकों को अंदाजा नहीं था कि टीम की जीत उनकी जान पर भारी पड़ेगी। स्टेडियम में हंगामा शुरू होते ही बड़ी तादाद में पुलिस भी वहां पहुंच गई।
और उन्होंने हॉलैंड के प्रशंसकों को स्टैंड से हटाना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ ही देर में पुलिस फोर्स ने भी उन लोगों पर हमला बोल दिया, जिसकी वजह से स्टैंड का एक हिस्सा खाली हो गया। पेट्रोल बम के हमले और पुलिस से घबराकर कुछ लोग तो मैदान और स्टैंड की बाउंड्री के बीच छिप गए। काफी देर तक स्टेडियम में भगदड़ मचती रही और लोग एक दूसरे पर जलता सामान फेंकते रहे। हंगामा यही नहीं रुका। जब हॉलैंड के प्रशंसक स्टेडियम से बाहर निकले तो वहां भी उनसे झड़प शुरू हो गई। इस दौरान ग्रीस के समर्थकों ने फिर पेट्रोल बम से धमाके किए। मैच के बाद हुए इस हंगामे में कई लोग घायल हो गए, जिन्हें बाद में अस्पताल भेजा गया।
पाकिस्तान के पी एम इमरान खान ने आतंकी हाफिज सईद और अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के मसले से खुद को अलग करने की कोशिश की है। भारतीय पत्रकारों के दल से बातचीत में इमरान खान ने कहा कि ये मसले उन्हें विरासत में मिले हैं और अतीत के लिए उनकी सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है। साथ ही इमरान खान ने हाफिज सईद के संगठन जमात-उद-दावा पर अमेरिका की पाबंदी का जिक्र किया, लेकिन आतंकवाद के मुद्दे पर अलग थलग पड़ चुके पाकिस्तान ने आतंकियों को सबक सिखाने या उन पर कार्रवाई करने के बजाय इस मुद्दे से चुपचाप किनारा करने की कोशिश की।
जम्मू कश्मीर के सोपोर में उस वक्त हालात बिगड़ गए जब बडगाम मुठभेड़ में मारे गए एक आतंकी के समर्थन में कुछ लोग जवानों पर पत्थरबाजी करने लगे। जवानों पर हमला करने वाले ये लोग आतंकी के मारे जाने पर मातम मना रहे थे, लेकिन मारे गए आतंकी के लिए आंसू बहाते इन लोगों ने जवानों को ही निशाना बनाना शुरू कर दिया और उन पर पत्थर बरसाने लगे। जवानों ने आंसू गैस के गोले दागे तो वहां भगदड़ मच गई। मारे गए आतंकी के जनाजे में जुटी महिलाएं, छोटे बच्चे और बुजुर्ग इधर उधर भागने लगे, लेकिन जो लोग पत्थर बरसा रहे थे उनके हाथ नहीं रुके और हालात बिगड़ते चले गए। इस दौरान वहां लगातार गोलियां चलने की आवाजें सुनी गई। एक के बाद एक कई आंसू गैस के गोले दागे गए, लेकिन जवानों पर पत्थर बरसा रहे लोगों ने अपने कदम पीछे नहीं खींचे और सुरक्षा बल की सख्ती के बाद भी उनको निशाना बनाते रहे। और ये वही लोग थे जो बडगाम मुठभेड़ में मारे गए आतंकी के जनाजे में शामिल होने पहुंचे थे। इस दौरान एक गली में काफी लोग खड़े हुए दिखे। कुछ को जवानों की कार्रवाई के दौरान भागते हुए भी देखा गया, जबकि कुछ सड़क पर ही डटे हुए थे। पथराव कर रहे लोगों को खदेड़ने के बाद जो हालात सामने आए उनमें लोगों के जूते और चप्पलें इधर उधर पड़ी हुई नजर आईं। तीन स्कूटर भी वहां गिरे हुए थे, जबकि जगह जगह पत्थर भी पड़े हुए थे। और ये हालात पत्थरबाजों पर कार्रवाई के दौरान मची भगदड़ की वजह से बने। इससे पहले मारे गए आतंकी के जनाजे में हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए थे, जिन्होंने आतंकी की मौत पर मातम मनाया और हवा में हाथ लहराते हुए नारेबाजी की। मारे गए आतंकी को कंधा देने वाले कुछ लोगों ने तो अपने चेहरों को कपड़े से ढका हुआ था। आतंकी के जनाजे में बड़ी संख्या में महिलाएं भी जुटी थी। जिस आतंकी का जनाजा निकाला गया वो बडगाम में मुठभेड़ के दौरान मारा गया था। उसके साथ आतंकी हाफिज सईद के करीबी और लश्कर कमांडर नवीद जट को जवानों ने ढेर कर दिया था।
और जवानों को बड़ी कामयाबी मिली थी। सुरक्षा एजेंसियों का भी यही दावा है कि जम्मू कश्मीर में सेना के ऑपरेशन ऑल आउट ने आतंकियों की कमर तोड़ दी है। सिर्फ नवंबर के महीने में ही अलग अलग मुठभेड़ों में उनतालीस आतंकियों को ढेर किया जा चुका है। वहीं इस साल अब तक मारे गए आतंकियों की संख्या दो सौ तैंतीस पहुंच गई है, जो सुरक्षा बल की बड़ी कामयाबी है। बांदीपुरा, सोपोर और बारामूला जैसे इलाकों में आतंकियों के खिलाफ सबसे ज्यादा कार्रवाई हुई है। वहीं कुलगाम, बडगाम और शोपियां में छिपे आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन ऑल आउट जारी है।
यू पी के मुजफ्फरनगर में किसानों ने ट्रेन के एक इंजन को चेन से बांधकर वहां धरना दिया। इन किसानों ने एन जी टी के उस आदेश पर नाराजगी जताई जिसके तहत पंद्रह साल पुरानी पेट्रोल की गाड़ियों के एन सी आर में चलाए जाने पर रोक लगा दी गई।
क्योंकि एन जी टी के आदेश के बाद मुजफ्फरनगर के कुछ किसानों के ट्रैक्टर भी आर टी ओ विभाग ने जब्त कर लिए। आर टी ओ की कार्रवाई से गुस्साए किसानों ने रेलवे स्टेशन पर एक इंजन को अपने कब्जे में ले लिया और एन जी टी के आदेश के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। इसके साथ ही किसानों ने एन जी टी से पंद्रह साल पुरानी पेट्रोल गाड़ियों को बंद करने के साथ रेलवे के दस साल पुराने डीजल इंजन पर भी रोक लगाने की मांग की।
जो तीस तीस चालीस चालीस साल पुरानी गाड़ियां भी आज सरकारी विभागों की चल रही है। तो एन जी टी है तो सब पर लागू होना चाहिए और पहले सरकारी विभाग उसका पालन करे।
दिन के वक्त शुरू हुआ किसानों का धरना रात में भी जारी रहा, जहां उनके खाने और ठंड से बचने की व्यवस्था की गई। इस बीच पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों ने किसानों को मनाने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी मांग पूरी होने तक धरना जारी रखने की बात पर अड़े रहे।
पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में पैराग्लाइडिंग के दौरान हुए एक हादसे में एक आदमी की मौत हो गई। बताया गया कि उड़ान भरने के दौरान ग्लाइडर में कुछ खराबी आ गई, जिसके बाद उसे उड़ा रहा पायलट और उसके साथ मौजूद एक टूरिस्ट काफी ऊंचाई से जमीन की तरफ गिरने लगे। वहीं इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया जिसमें एक आदमी टूरिस्ट के साथ ग्लाइडर के जरिए हवा में उड़ता दिखा। दोनों हवा में काफी ऊंचाई तक पहुंच गए। इस दौरान सब कुछ ठीक था, लेकिन तभी पैराग्लाइडर में खराबी आने से वो अचानक एक तरफ को झुक गया और बेकाबू होकर तेजी से नीचे की तरफ गिरने लगा, जिसके बाद पायलट ने ग्लाइडर को संभालने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा और कुछ ही सेकंड में दोनों लोग ग्लाइडर के साथ एक मकान की छत पर जा गिरे। बताया गया कि इस हादसे में पायलट की मौत हो गई, जबकि उसके साथ उड़ान भरने वाला टूरिस्ट गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं इस हादसे के बाद फिलहाल वहां पैराग्लाइडिंग पर रोक लगा दी गई।
पाकिस्तान के करतारपुर में खालिस्तान समर्थक गोपाल सिंह चावला के साथ कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू की फोटो पर घमासान तेज हो गया है। पाकिस्तान में हाफिज सईद के करीबी गोपाल सिंह चावला के साथ नवजोत सिद्धू की तस्वीर वायरल होते ही विरोधियों ने उन पर जमकर हमला बोला और बी जे पी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत सिद्धू को गिरफ्तार करने की मांग की।
उसको बोलना चाहिए कि मैं खालिस्तान के खिलाफ हूँ, ये नहीं बोलते हैं उसके, वो तो चापलूस करने में लगा हुआ है। मैं, मैं समझता हूँ कि सिद्धू सिद्धू के जैसे वो आए हैं इंडिया में, उनको गिरफ्तार करनी चाहिए नेशनल सिक्योरिटी एक्ट में, और फिर उसकी पूछताछ एन आई ए करनी चाहिए, कहाँ थे, कौन से होटल में ठहरे थे, उसका खर्चा किसने दिया, ये सारे पता करना चाहिए।
अगले साल जनवरी में होने वाले कुंभ से पहले यूपी के प्रयागराज को बड़ी सौगात मिल सकती है। यूपी सरकार का दावा है कि प्रयागराज से देश के कई शहरों के लिए सीधी विमान सेवा शुरू की जाएगी। यूपी के नागरिक उड्डयन मंत्री नंदगोपाल गुप्ता ने दावा किया कि इस साल दिसंबर तक देश के तेरह शहर विमान सेवा के जरिए प्रयागराज से जुड़ जाएंगे। यूपी सरकार के मुताबिक इंडिगो एयरलाइंस प्रयागराज से भोपाल, भुवनेश्वर, मुंबई, देहरादून, गोरखपुर, कोलकाता, पुणे और रायपुर के लिए सीधी उड़ान शुरू करेगी, जबकि जेट एयरवेज पहले ही प्रयागराज से लखनऊ, पटना, नागपुर और इंदौर के बीच विमान सेवा शुरू कर चुकी है। यूपी सरकार की कोशिश है कि कुंभ के समय देश विदेश से प्रयागराज पहुंचने वाले लोगों को कोई दिक्कत ना हो। इसके अलावा यूपी सरकार ने राज्य के अठारह बड़े जिलों को राजधानी लखनऊ और देश के दूसरे बड़े शहरों को हवाई सेवा के जरिए जोड़ने की भी योजना बनाई है और इसके लिए यूपी के नौ एयरपोर्ट और बाईस एयर रूट का चयन भी किया गया है।
aaj ki taja khabar में एक ब्रेक।
लेकिन उससे पहले एक नजर इस वक्त की बड़ी खबरों पर। पूर्वी दिल्ली नगर निगम की बैठक में प्रदूषण के मुद्दे पर आम आदमी पार्टी और बीजेपी के पार्षद आपस में भिड़ गए और हाथापाई के समय वहां चप्पलें भी चली। राजस्थान कांग्रेस ने योगी आदित्यनाथ के बजरंगबली की जाति पर दिए बयान को सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने वाला बताते हुए राज्य निर्वाचन आयोग से उनकी शिकायत दर्ज करवाई। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने पहुंचे पीएम नरेंद्र मोदी ने अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स में योग सम्मेलन में शिरकत की, जहां लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने राहुल गांधी पर घुसपैठियों की हिमायत का आरोप लगाते हुए पूछा कि क्या घुसपैठिए राहुल गांधी के मौसेरे भाई लगते हैं।
मैं पूछना चाहता हूं राहुल बाबा को, क्यों भाई आपके मौसेरे भाई लगते हैं?
तेलंगाना की चुनावी रैली में राहुल गांधी ने सत्ताधारी पार्टी टी आर एस यानी तेलंगाना राष्ट्रीय समिति पर बीजेपी की मदद का आरोप लगाते हुए उसे तेलंगाना आर एस एस नाम दिया।
इसका सच्चा नाम है T R S S, Telangana R S S, और ये इनका पूरा का पूरा समर्थन कर रहे हैं।
आतंकी हाफिज सईद और अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के मुद्दे पर पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने कहा कि ये मसले उन्हें विरासत में मिले हैं और अतीत के लिए उनकी सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है। दिल्ली के साकेत इलाके के एक रेस्टोरेंट के अंदर वहां काम करने वाले एक लड़के की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। दिल्ली में कर्ज माफी समेत अपनी कई मांगों को लेकर पहुंचे किसानों का धरना दूसरे दिन भी जारी।
यूक्रेन और रूस के बीच चल रहे विवाद को देखते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने जी ट्वेंटी सम्मेलन में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से बातचीत रद्द कर दी। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने भारतीय अखबार को दिए इंटरव्यू में कहा, करतारपुर साहिब के बाद कटासराज और शारदा पीठ का रास्ता खोलने पर विचार। खालिस्तानी आतंकी गोपाल चावला पर मचे बवाल के बीच भारत लौटे नवजोत सिद्धू ने कहा कि हजारों तस्वीरें खींची, इसलिए पता नहीं कौन चीमा था कौन चावला। गुजरात के बनासकांठा में सड़क हादसे में चार लोगों की मौत हो गई है, जबकि छह लोग घायल हो गए। दो ट्रक और एक कार की टक्कर से हुए इस हादसे में दोनों ट्रक में आग लग गई। इसमें ट्रक और कार में सवार दो दो लोगों की मौत हो गई। हादसे में घायल लोगों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।